नमस्कार, मैं हूँ गरिमा, स्वागत है आपका 9 Bharat Samachar में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
पाकिस्तान के कराची एयरपोर्ट के पास विस्फोट, दो की मौत, कम से कम आठ घायल। पीएम मोदी ने मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू से मुलाकात की। आरजीकर मामला, जूनियर डॉक्टरों का अनशन जारी, न्याय और कार्यस्थल सुरक्षा की मांग। आईएएफ एयर शो के बाद लू से पाँच लोगों की मौत, दो अस्पताल में भर्ती। सचिवालय एफटीएल पर बन सकता है तो गरीबों के घर क्यों नहीं? ओवैसी का सरकार पर सवाल।
Sponsored by Exclusio Decorative Surface, Acrylic, Interior Clads. Nurani Libas, Ready-made, Textiles, Stitching.
रविवार रात पाकिस्तान के कराची एयरपोर्ट के पास हुए विस्फोट में कम से कम दो चीनी नागरिकों की मौत हुई और आठ अन्य लोग घायल हुए, एपी ने रिपोर्ट किया। दृश्य में कारों को आग की लपटों में घिरा हुआ और विस्फोट स्थल से धुएँ का घना गुब्बार उठते दिखाई दिया। सुरक्षा को बढ़ाते हुए घटनास्थल को घेर लिया गया। चीनी दूतावास के बयान के अनुसार रात को करीब 11 बजे Port Qasim Electric Power Company Private Limited के चीनी कर्मचारियों को ले जा रहे काफिले पर हमला हुआ। इसमें पाकिस्तानी नागरिक भी हताहत हुए। स्थानीय टीवी चैनल Jio News ने प्रांतीय गृह मंत्री जिया उल हसन के हवाले से बताया कि यह हमला विदेशियों को निशाना बनाने के लिए किया गया। पूर्वी कराची के deputy inspector general Azfar Mahesar ने कहा कि ये विस्फोट तेल टैंकर के धमाके जैसा प्रतीत हुआ। चीनी दूतावास ने इस घटना को आतंकी हमला करार दिया और पाकिस्तान के साथ मिलकर इस मामले की पूरी जांच सुनिश्चित करने की बात की। पाकिस्तान में चीनी दूतावास और वाणिज्य दूतावास इस आतंकी हमले की कड़ी निंदा करते हैं और दोनों देश के निर्दोष पीड़ितों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करते हैं, बयान में कहा गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू से मुलाकात की और दोनों नेताओं ने द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने पर व्यापक चर्चा की। ये मुलाकात ऐसे समय पर हो रही है जब पिछले साल इन संबंधों में कुछ खटास थी। प्रधानमंत्री मोदी ने मालदीव को भारत का करीबी मित्र बताया और अपनी सरकार के पड़ोसी प्रथम नीति पर जोर दिया। उन्होंने मालदीव में बुनियादी ढांचा परियोजना में भारत की मदद और कोविड वैक्सीन की आपूर्ति का उल्लेख करते हुए कहा, भारत ने हमेशा जरूरत पड़ने पर त्वरित सहायता प्रदान की। प्रधानमंत्री मोदी ने यह भी कहा कि हिंद महासागर क्षेत्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने में मालदीव की महत्वपूर्ण भूमिका है और इस क्षेत्र की स्थिरता दोनों देशों की आर्थिक समृद्धि के लिए अहम है। पश्चिम बंगाल के आरजीकर अस्पताल की महिला चिकित्सक के बलात्कार और हत्या के मामले में न्याय और कार्यस्थल सुरक्षा की मांग को लेकर जूनियर डॉक्टर्स का अनशन सोमवार को लगातार तीसरे दिन भी जारी रहा, जबकि राज्य सरकार उनकी समस्याओं पर चुप्पी साधे हुए हैं। शनिवार शाम से छह जूनियर डॉक्टर अनशन पर बैठे हैं, जिनमें बाद में एक और डॉक्टर शामिल हो गए। हमारा अनशन जारी है, हमें राज्य सरकार से कोई संदेश नहीं मिला। हम तब तक ये आंदोलन जारी रखेंगे जब तक हमारी सभी मांगें पूरी नहीं हो जाती। बाहरी दबाव हमें न्याय के लिए किए जा रहे इस विरोध से नहीं हटा सकता। ये अभी नहीं होगा तो कभी नहीं, आरजीकर अस्पताल के जूनियर डॉक्टर्स अनिकेत महतो ने पीटीआई से कहा। महतो के साथ स्नेहदा हाजरा, तन्या पंजा और Anushtubh Mukhopadhyay, Kolkata medical college, Arnab Mukhopadhyay, SSKM अस्पताल, पुलस्त आचार्य एनआरएस मेडिकल कॉलेज और Shantani Ghosh Hazra KPC medical college इस अनशन में शामिल हैं। जूनियर डॉक्टर्स ने कोलकाता पुलिस पर असहयोग का आरोप लगाया क्योंकि उन्हें धरना स्थल पर बायो टॉयलेट लगाने की अनुमति नहीं दी गई। पारदर्शिता बनाए रखने के लिए जूनियर डॉक्टर्स ने धरना स्थल पर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए हैं। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई ने आरजीकर अस्पताल मामले में अपना पहला आरोप पत्र दाखिल किया, जिसमें संजय रॉय को पोस्ट ग्रेजुएट प्रशिक्षु डॉक्टर के बलात्कार और हत्या का आरोपी ठहराया। ये आरोप पत्र पश्चिम बंगाल के सियालदह कोर्ट में पेश किया, जिसमें संजय रॉय को एकमात्र आरोपी बताया गया और गैंगरेप की संभावना को खारिज कर दिया गया। सीबीआई ने अपनी जांच में लगभग 100 गवाहों से पूछताछ की है और 12 पॉलीग्राफ परीक्षण किए। संजय रॉय, जिसे इस घटना के एक दिन के बाद 10 अगस्त को कोलकाता पुलिस ने गिरफ्तार किया, उनका कहना है कि उसे फंसाया जा रहा है। हालांकि सीबीआई उसे मामले का प्राथमिक संदिग्ध मानती है। 33 वर्षीय संदिग्ध की पहचान अस्पताल के सीसीटीवी फुटेज से हुई और उसे तब ट्रेस किया गया जब उसकी ब्लूटूथ ईयरफोन पीड़िता के शव के पास से सेमिनार हॉल के तीसरे मंजिल पर मिली। पुलिस का मानना है कि पीड़िता को गैक्ट किया गया था, जिसके कारण उसे कई चोटें आईं और गला दबाने से उसकी थायराइड कार्टिलेज भी टूट गई। दिल्ली हाईकोर्ट ने सोमवार को उमर खालिद, शर्जील इमाम और अन्य आरोपियों द्वारा 2020 के उत्तर पूर्वी दिल्ली दंगों से संबंधित यूएपीए मामले में दायर जमानत याचिकाओं की सुनवाई 25 नवंबर तक स्थगित की। मामले की सुनवाई स्थगित कर दी गई क्योंकि न्यायमूर्ति नवीन चावला और न्यायमूर्ति शलिंदर कौर की खंडपीठ आज नहीं बैठी। अगली सुनवाई की तारीख अब 25 नवंबर तय की गई। ये मामले आज नई बेंच के समक्ष सुनवाई के लिए सूचीबद्ध थे, लेकिन पीठ के आज न आने के कारण कोर्ट मास्टर ने अगली सुनवाई की तारीख तय की। कोर्ट मास्टर के अनुसार बेंच कल भी नहीं बैठेगी। उमर खालिद की अपील उनकी दूसरी नियमित जमानत याचिका के खारिज होने को चुनौती देती है। इस जमानत याचिका पर अगस्त में न्यायमूर्ति सुरेश कुमार कैट की अध्यक्षता वाली खंडपीठ द्वारा नोटिस जारी किया गया था। अन्य आरोपियों की जमानत अपीलें 2022 से दिल्ली हाईकोर्ट में लंबित है। नई खंडपीठ को ये जमानत अपीलें आवंटित की गई क्योंकि पहले की पीठों ने ये तो सुनवाई से स्वयं को अलग कर लिया था या मामलों की पूरी सुनवाई और निर्णय नहीं कर सकी। हालांकि मरीना बीच पर आयोजित भारतीय वायुसेना आईएएफ के एयर शो में 15 लाख लोगों को आकर्षित कर शानदार सफलता हासिल की, लेकिन इस कार्यक्रम के बाद लू लगने से पांच लोगों की मौत हो गई और दो लोगों को अस्पताल में भर्ती किया। करीब 100 अन्य लोगों को सरकारी अस्पताल में बाह्य रोग के रूप में इलाज किया जा रहा है। सैकड़ों लोग सुबह आठ बजे से ही मरीना बीच पर इकट्ठा होने लगे। बसों और ट्रेन में घंटों तक भारी भीड़ रही और इस बीच भीड़ के कारण ही विश्व प्रसिद्ध मरीना बीच के आसपास यातायात जाम हुआ, जिससे दर्शकों को कार्यक्रम स्थल तक पहुंचने के लिए लंबी दूरी तक पैदल चलना पड़ा। कई लोगों ने खुद को तीखी धूप से बचाने के लिए छाते और पानी को साथ रखा। हालांकि कार्यक्रम देखने आए पांच लोग बेहोश हो गए और उनकी मौत हो गई, एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बताया। डॉक्टर्स ने कहा कि मरीजों को गंभीर लू लगने के कारण उनकी तबीयत बिगड़ी और हो सकता है कि पहले से ही मौजूद बीमारियों के कारण उनके गिरने का कारण बना हो।
ईएमआरआई 108 एंबुलेंस। अधिकारियों ने बताया कि सौ से ज़्यादा मरीजों को अस्पताल ले जाया गया। कई लोगों ने शिकायत की कि सरकार ने पर्याप्त सुविधाएँ, विशेष रूप से पीने के पानी की उचित व्यवस्था नहीं की थी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सोमवार 7 अक्टूबर को कहा कि किसी भी धर्म या संप्रदाय के देवी देवताओं, महान पुरुषों या संतों के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी अस्वीकार्य है और ऐसा करने वालों को कठोर सजा दी जाएगी। ये बयान दासना मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद द्वारा पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ की गई टिप्पणी के संदर्भ में आया। मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव, डीजीपी और अन्य अधिकारियों के साथ कानून व्यवस्था की समीक्षा करते हुए कहा, विरोध के नाम पर अराजकता, तोड़फोड़ या आगजनी बर्दाश्त नहीं की जाएगी और जो भी ऐसा करने की हिम्मत करेगा उसे इसकी कीमत चुकानी होगी। मुख्यमंत्री ने इस बात पर जोर दिया कि हर संप्रदाय और धर्म की आस्था का सम्मान होना चाहिए। उन्होंने कहा, हर नागरिक को महान पुरुषों के प्रति कृतज्ञता का भाव होना चाहिए, लेकिन इसे किसी पर थोपा नहीं जा सकता और न ही किसी पर थोपने की कोशिश करनी चाहिए। योगी आदित्यनाथ ने अपने बयान में कहा, अगर कोई व्यक्ति आस्था के साथ छेड़छाड़ करता है, महान पुरुषों, देवी देवताओं, संप्रदाय आदि के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करता है तो उसे कानून के दायरे में लाया जाएगा और कठोर सजा दी जाएगी, लेकिन सभी संप्रदायों और धर्मों के लोगों को एक दूसरे का सम्मान करना होगा। सात हजार करोड़ रुपए के डीबी स्टॉक ब्रोकिंग घोटाले ने हैदराबाद को हिलाकर रख दिया, जहां शहर के कई निवेशकों ने भारी रकम गंवाने के बाद शिकायतें दर्ज कराई। इस ऑनलाइन स्टॉक ब्रोकिंग कंपनी के जरिए लोगों को धोखा दिया गया। साइबराबाद आर्थिक अपराध शाखा ने इस घोटाले के खिलाफ मामला दर्ज किया, खासकर उन पीड़ितों की शिकायतों के बाद जिन्होंने कंपनी में बड़ी रकम निवेश की। इस कंपनी के कार्यालय हैदराबाद, बेंगलुरु, मुंबई, गुवाहाटी और नलबाड़ी जैसे प्रमुख शहरों में थे। डीबी स्टॉक ब्रोकिंग ने 2018 में अपने संचालन की शुरुआत की और उच्च ब्याज दरों के साथ विभिन्न योजनाएं पेश करके हजारों ग्राहकों को आकर्षित किया। इसमें सालाना 120 प्रतिशत ब्याज, छमाही चौवन प्रतिशत और मासिक सात प्रतिशत ब्याज वाली योजनाएं शामिल थीं। हालांकि निवेशकों ने शिकायत की है कि जुलाई 2024 से भुगतान बंद हो गए। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एआईएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने रविवार 6 अक्टूबर को हाइड्रा द्वारा की जा रही विध्वंस कार्रवाइयों पर तेलंगाना सरकार से सवाल किया। ओवैसी ने कहा, जो लोग एफटीएल फुल टैंक लेवल की बात कर रहे हैं उन्हें पता होना चाहिए कि हैदराबाद में नया सचिवालय हुसैन सागर के फुल टैंक लेवल पर बनाया गया। इसी तरह बापू घाट जैसी समाधियां भी लंगर होज में एफटीएल पर स्थित है। हैदराबाद के सांसद ने सवाल किया कि जब सचिवालय और विभिन्न नेताओं की मूर्तियां टैंक बैंड एफटीएल पर रह सकती हैं तो गरीबों के घर क्यों नहीं रह सकते। उन्होंने तेलंगाना के मुख्यमंत्री से अपील की कि वो सचिवालय में अपनी सीट पर रहें और गरीबों को शांति से उनके घरों में रहने दें। ओवैसी ने कहा, सरकार को स्थानों का सौंदर्यकरण करना चाहिए, लेकिन गई गरीबों की कीमत पर नहीं होना चाहिए। ओवैसी ने ये बातें निजामाबाद में एक सभा को संबोधित करते हुए कही।
और जो लोग और जो लोग एफटीएल की बात कर रहे हैं तो जो नया सेक्रेटेरिएट हैदराबाद में बनाया गया वो भी हुसैन सागर के कट्टे में बनाया गया है।
जहां पर भारत के बड़े बड़े सियासतदानों की समाधियां हैं, वो भी कट्टे एफटीएल में हैं। बापू घाट, बापू घाट लंगर हाउस में है, वो भी एफटीएल में है। तो हम हुकूमत से एक ही बात कर रहे हैं, जब सेक्रेटेरिएट एफटीएल में बनकर बरकरार रह सकता है, जब भारत के बड़े बड़े सियासतदानों की समाधियां टैंक बंड के एफटीएल में हैं, हमको एतराज नहीं है। जब सेक्रेटेरिएट रह सकता है तो गरीब का घर क्यों नहीं रह सकता, मुझे बताओ आप। उस सेक्रेटेरिएट में केसीआर भी बैठे, अब रेवंत रेड्डी भी बैठ रहे हैं। जब आप दोनों बैठ सकते हैं तो हमारी अम्मा अपने घर में नहीं बैठ सकती क्या? जब वो सेक्रेटेरिएट एफटीएल में है तो मेरे भाई, जहां पर हुकूमत फैसले करती है वो खुद लेक बेड में है, तो आप हमारे बेड को क्यों छीनना चाह रहे हैं? आप अपनी कुर्सी पर बैठो, हम अपने घर में रहना चाहते हैं।
पाकिस्तान के कराची एयरपोर्ट के पास विस्फोट, दो की मौत, कम से कम आठ घायल। पीएम मोदी ने मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू से मुलाकात की। आरजीकर मामला, जूनियर डॉक्टरों का अनशन जारी, न्याय और कार्यस्थल सुरक्षा की मांग। आईएएफ एयर शो के बाद लू से पाँच लोगों की मौत, दो अस्पताल में भर्ती। सचिवालय एफटीएल पर बन सकता है तो गरीबों के घर क्यों नहीं? ओवैसी का सरकार पर सवाल।
Sponsored by Exclusio Decorative Surface, Acrylic, Interior Clads. Nurani Libas. Ready-made, textiles, stitching.
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।